ਸਾਰੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਨਮਸਕਾਰ। ਨੈਕਸਟ ਟੌਪਿਕ ਹੈ criteria for congruence of triangles. ਇਹ 7th class chapter 7 congruence of triangles ਹੈ ਚੈਪਟਰ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ, we know that three sides and three angles are six matching parts of the congruence of triangles. Six matching parts ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਲਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਦੇਖੀਏ। ਹੁਣ criteria of congruence of triangle ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਸੀਂ ਦੋ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲਾਂ ਨੂੰ ਕੰਗਰੂਐਂਟ ਕਰਨਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪਾਰਟ ਆਪਾਂ ਕੰਗਰੂਐਂਟ ਕਰ ਦਈਏ। ਹੁਣ ਜੇ ਕੰਗਰੂਐਂਸ ਆਫ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਆਹ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲਾਂ ਦੋਨੋਂ ਕੰਗਰੂਐਂਟ ਹੈ। ਕੰਗਰੂਐਂਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੇ ਨਾ ਸੁਪਰ ਇੰਪੋਜ਼ ਕਰ ਗਈਆਂ, ਮੈਚ ਕਰ ਗਈਆਂ। ਇਹਦੇ 6 ਪਾਰਟਸ, ਤਿੰਨ ਸਾਈਡਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਪੀ ਕਿਊ ਆ, ਪੀ ਆਰ ਤੇ ਕਿਊ ਆਰ, ਆ ਤਿੰਨ ਸਾਈਡਾਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਉਹ ਨੀਚੇ ਵਾਲੀ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲ ਦੀਆਂ ਤਿੰਨਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰ ਗਈਆਂ, ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ, ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਲੰਬਾਈ ਦੀਆਂ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਐਂਗਲ ਏ ਐਂਗਲ ਪੀ ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰ ਗਿਆ, ਐਂਗਲ ਬੀ ਐਂਗਲ ਕਿਊ ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰ ਗਿਆ, ਐਂਗਲ ਸੀ ਐਂਗਲ ਆਰ ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰ ਗਿਆ। ਇੱਦਾਂ ਤਿੰਨ ਐਂਗਲ ਔਰ ਤਿੰਨੋਂ ਹੀ ਸਾਈਡਾਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰ ਗਏ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਦੋਨੋਂ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲਸ ਕੇ ਸਾਥ ਮੈਚ ਕਰ ਗਏ, तो ये बन गई ट्रायंगलां कॉन्ग्रुएंट। ਹੁਣ जहाँ इसने क्राइटेरिया की बात की है, ये कह रहा है कि ये तीनों ही पार्ट्स, सिक्स के सिक्स पार्ट्स मैच करने की ज़रूरत नहीं, तीनों साइडों और तीनों एंगल्स को मैच करने की ज़रूरत नहीं, इसमें हम केवल तीन पार्ट्स मैच करेंगे। उसके हमने रूल बनाए हुए हैं। पहला रूल बनाया हुआ है S S S congruence criteria. कहने का मतलब ये है कि अगर इसकी तीनों साइडें हम मैच करा दें, ए बी पी क्यू के इक्वल कर दें, ए सी पी आर के इक्वल कर दें और बी सी क्यू आर के इक्वल, तो ये ट्रायंगलें कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी। तो बाकी कहने का मतलब बाकी तीनों पार्ट भी अपने आप बराबर हो जाएंगे। एंगल ए एंगल पी के इक्वल हो जाएगा, एंगल बी एंगल क्यू के और एंगल सी एंगल आर के इक्वल हो जाएगा। कहने का मतलब हमने तीन पार्ट्स इक्वल किए, बाकी पार्ट्स अपने आप ही इक्वल हो जाएंगे। तो कॉन्ग्रुएंस क्राइटेरिया के हमारे पास हम चार रूल करेंगे इस चैप्टर में। S S S, side angle side, angle side angle, right angle hypotenuse side. ये राइट एंगल ट्रायंगल में ये रूल लगता है। तो पहले S S S congruence criteria देख लें। इसमें हमने क्या किया है, तीनों साइडें ड्रा की है हमने, ये दो ट्रायंगलें ड्रा की है। इसमें बी सी क्यू आर के इक्वल है, ए बी है क्यू पी के बराबर और ए सी है पी आर के बराबर। ये तीन तीन सेंटीमीटर है, ए बी पी क्यू चार सेंटीमीटर है, ये पाँच पाँच सेंटीमीटर है। तो हम इसे ऐसे लिख देंगे, ए बी बराबर पी क्यू इक्वल टू चार centimetre, B C equal to Q R, five centimetre, C equal to R P three centimetre. तो ये triangle A B C congruent to triangle P Q R हो गई। इससे हम ये जहाँ ब्रैकेट में हम लिख दिया करेंगे S S S congruence, side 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 congruence criteria. तो अगर दे ट्रायंगलें कॉन्ग्रुएंट हो जाती हैं तो फिर हम लिख देंगे एंगल ए जो है एंगल ए एंगल पी के इक्वल। इत्थे लिखांगे C P C T. C P C T का मतलब होता है corresponding parts of congruent triangle, ये आपकी बुक में लिखा हुआ है। इन एब्रीवेटेड फॉर्म में हम ऐसे इसे इन शॉर्ट ऐसे लिख देते हैं। तो एंगल बी किसके बराबर हो जाएगा, एंगल क्यू के, और एंगल सी किसके बराबर हो जाएगा, एंगल आर के। एंगल ए तो पता चल जाता है पी के बराबर, बी क्यू के बराबर और सी आर के बराबर, जहाँ से भी पता चल जाता है। एक बात याद रखना, जब ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट करते हैं तो उसके जो वर्टिसेस है वो भी प्रॉपर मैच करने होते हैं। और जैसे ये साइडें तो मुझे पता है, ये अगर ट्रायंगल देखें ए बी क्यू आर के बराबर है, कितनी है फाइव सेंटीमीटर, बी सी है पी आर के बराबर, बी सी पी आर के बराबर चार सेंटीमीटर और सी ए है क्यू पी के बराबर। सी ए क्यू पी क्यू पी इधर है सिक्स सेंटीमीटर सिक्स सेंटीमीटर। अब मुझे कई बार नहीं, ऐसे कई बार नहीं पता चलता भी केड़ा वर्टेक्स किस पर जाएगा, किसके साथ मैच करेगा, किसे कॉरस्पॉन्ड करेगा। लो आसान सा तरीका देख लो। जो पहली ट्रायंगल है ना उसको तो आपने ठीक लिखना, ए बी, जो सेकंड है ना वो फर्स्ट के साथ कॉमन होना चाहिए, नोटेशन है जो सी इसके साथ है, देखो सेकंड फर्स्ट के साथ कॉमन होना चाहिए। जो ये मैंने लिख दिया, मैं पेंसिल से इसके लिए किया है कि आपको अच्छी तरह समझ लग जाए। लो ये तो बन गया ट्रायंगल ए बी सी, देखो कॉन्टीन्यूटी बन गई ए बी सी। अब इधर कॉन्टीन्यूटी देखते हैं है कि नहीं। हुण देखो जरा ध्यान से, हुण इत्थे भी आपां कॉन्टीन्यूटी बनानी है। क्यू आर लिखा हुआ ना, अगर क्यू आर लिखना तो जहाँ मैं आर पी कर दूंगा, कॉन्टीन्यूटी बनाऊँगा आर पी। लो इसको हम सेट कर देते हैं, इसको मिटा के कर देते हैं आर पी। ये बात ज़रा समझने वाली है, आर पी। आप आगे भी लिख सकते हैं अगर आप पेन से कर दें। जहाँ क्यू पी लिखा था मैंने क्या लिख दिया, जहाँ पी क्यू। लो ये बन गई कॉन्टीन्यूटी। क्यू आर देखो आर कॉमन हो गया, सेकंड का फर्स्ट के साथ कंटिन्यू सेम नोटेशन है, ये सेकंड थर्ड जो फर्स्ट के साथ नीचे कॉन्टीन्यूटी है, कहने का मतलब सेम नोटेशन है। अब बन गया क्यू आर पी, तो मैं लिखूंगा triangle A B C congruent to triangle J C A.
Q R P. आप बड़ी आसानी से पता चले, इतने लिख देंगे S S S congruence. A point किस पे कॉरस्पॉन्ड कर रहा है, किसको? क्यू को। ए क्यू पे जा रहा है, बी कहाँ जा रहा है? आर पे, बी आर पे, सी कहाँ जा रहा है? पी पे। तो देखो डायरेक्ट पता चल गया। अब जहाँ एंगल का भी पता चल जाएगा, एंगल ए एंगल क्यू के इक्वल, बी आर के इक्वल और सी पी के इक्वल। ऐसे हम आसानी से ट्रायंगलों को की कॉन्ग्रुएंसी लिख सकते हैं। ये जब कॉन्ग्रुएंट का निशान डाल दिया ना बीच में, तो जो वर्टेक्स जिस वर्टेक्स को कॉरस्पॉन्ड करता है वहीं लिखना पड़ता है। ये बात आपने याद रखनी है। ए के ऊपर कॉरस्पॉन्ड कर रहा है, अगर ये इसको उठा के ट्रेसिंग करके इसके ऊपर रखूं तो ए पॉइंट किस पे जाएगा? के ऊपर, आ वाला पॉइंट। बी जाएगा आर पर और सी जाएगा पी पर। ये बात याद रखनी है। लो नेक्स्ट क्राइटेरिया है एस एस कॉन्ग्रुएंस क्राइटेरिया। इसमें दो साइडें और इंक्लूडेड एंगल हम इक्वल करेंगे। और देखो in triangle P Q R and X Y Z, ये दो ट्रायंगल ले लिए, इसमें एंगल क्यू एंगल वाई के बराबर है, पी क्यू है एक्स वाई के बराबर और क्यू आर है वाई जेड के बराबर। अगर ये तीन पार्ट हम दूसरी ट्रायंगल के इक्वल कर देते हैं तो दोनों ट्रायंगलें कॉन्ग्रुएंट हो जाती हैं। ऐसे लिख लेंगे triangle P Q R and X Y Z, P Q बराबर एक्स वाई चार सेंटीमीटर, क्यू वाई बराबर Y Z, Q Y Q R बराबर वाई जेड है five centimetre, angle Q angle Y के कितना है सिक्सटी डिग्री। तो day triangle P Q R congruent to triangle X Y Z. P point किसे कॉरस्पॉन्ड कर रहा है? एक्स। क्यू का तो पता ही है, जे तो एंगल ए बराबर है वाई पे जाएगा और एंगल आर किस पे कॉरस्पॉन्ड कर रहा है? जेड को। तो जे जे वर्सेस बिल्कुल ठीक डालने, ये बात याद रखनी है। क्या बन गया? S A S congruence. एक बात याद रखनी है इस रूल में, जो angle that should be included between the sides, अब दोनों साइडों के बीच है, देखो ये दोनों साइडों के बीच है, ऐसे नहीं करना कि इधर वाला अगर इधर साठ डिग्री हो जाए तो जे तो साइडें इधर वाली इक्वल हो जाएं भी फिर ट्रायंगलें कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी, फिर ये कोई ज़रूरी नहीं है, ट्रायंगलें कॉन्ग्रुएंट भी हो सकती है, नहीं भी कॉन्ग्रुएंट हो सकती। इसलिए angle should be included between the two sides, that is most important. लो ये तीन पार्ट हमने कॉन्ग्रुएंट कर दिए, ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो हम लिख सकते हैं angle P equal to angle X, angle R equal to angle Z, angle P, जड़ी पी आर साइड है वो किसके बराबर आ जाएगी? एक्स जेड के। जहां लिख देना C P C T. C P C T का मतलब होता है corresponding parts of congruent triangles.